Hello Children, Welcome to Assay Education आजब चाप्टर करें The Sermon at Banaras First Flight Book से Grade 10 CBS से Gautam Buddha Begin Life as a Prince नेम सिधार्थ Gautam in Northern India Northern India में Gautam Buddha ने अपनी जीवन की शुडवार एक प्रिंस के तौर पर करी थी तब उनका नाम तक सिधार्थ Gautam ये बात 563 BC से 483 BC तक की है At 12, he was sent away for schooling in the Hindu scriptures and 4 years later he returned home to marry a princess 12 साल की उमर में इनको बहार बेच दिया गया था ठाकि ये जो है schooling कर सके Hindu जो pure Hindu scriptures होते हैं वहां पर उनकी जो है training ले सके साथी साथ, चार साल बार जो है ये वापिस है तब इनकी जो है शादी एक प्रिंसेस से कर दी गई They had a son and lived for 10 years as befitted royalty फिर इनके एक लड़का हुआ और पर इनोने 10 साल तक लगभग सारी सुख सुविधाओ का जो एक राजसी सुखतायों पिये उनका स्तमाल किया At about the age of 25, the prince, here to four, shielded from the sufferings of the world while out hunting chanced upon a sick man, then an aged man, then a funeral procession and finally a monk begging for alps 25 साल की उमर में जब प्रिंस जो है एक दिन शिकार के लिए बाहर कए तो वहां उन्हें एक बीमार आदमी निखा फिर उसके बाद एक बुड़ा आदमी फिर एक उन्होंने शवयात्रा रेखी और फिर फाइनली एक ऐसा monk दिखा जो भीग मांगा था इन सब जो displeasure sites थी उससे इनको बहुत तकलीक हुई कि बाहर दुनिया में कितनी ज़्यादा suffering है इन सब चोड़ चीजों को उन्होंने दीखा उससे वो इतना ज़्यादा हिल गए इतना ज़्यादा प्रभावित हो गए कि वो एकदम से खुद उन्होंने सब चीजें जो भी उनका राजसी बोगता सब त्याग दिया एक भिकारी के तोर पे वो जो है अपने महल को छोड़ के चले गए और उस दुनिया में गए जहां पर वो जो है एक ऐसी spiritual knowledge को पा सके जिससे यह जो दुनिया में दुख है जो उन्होंने देखे हैं उसको concerned थे क्योंकि उनको बहुत जादा उस दुख को देख कर जो उन्होंने देखा था उससे वो इतना जादा प्रभावित हो गए थे कि उन्होंने एक high spiritual knowledge को attain करने के लिए बाहर निकलना सही समझा He wandered for seven years and finally sat down under a fig tree where he wore to stray until enlightenment came साथ साल तक वो भटकते रहे अब है फाइनली जाके वो एक fig tree के नीचे बैट गए Fig tree यानि की जो fig होती है अंजीर के पेर के नीचे बैट गए थे और वहाँ वो तब तक बैटे रहे जब तक उनको पुईते से वो spiritual knowledge मिल नहीं गई Enlightened after seven days, he renamed the tree to the bow tree, the tree of wisdom and began to teach and to share his new understandings जब उनको enlightenment हुआ तो उसके बाद उनोंने जो है उस tree का नाम bow tree रख दिया यानि की एक tree जो wisdom की है और फिर वहीं से बैट के उनोंने अपने जो नई समझ थी उसको पढ़ाना और share करना शुरू किया At that point, he became known as Buddha, the awakened or the enlightened अब इस समय जो है उनका नाम एक Buddha हो गया था और अब Buddha का मतलब होता है जागरोग और जिसके पास पूरी knowledge है The Buddha preached his first sermon at the city of Banaras, most holy of the dipping places on the river Ganges अब Buddha ने अपना जो पहली preaching थी पहला प्रवचन जो था वो बनारस शहर में दिया एक ऐसी जगे जहां पर लोग गंगा नदी में डुपकी लगाने आती है That sermon has been preserved and is given here वहीं जो sermon जो देश उनों ने दिया उसको बहुती संभाल के रखा गया है और उसी के बारे में आपको बताया जा रहा है It reflects the Buddha's wisdom about one instructable kind of suffering इसमें जो बुद्धा ने अपनी knowledge बताई है वो एक ऐसी चीज़ के बारे में है एक ऐसी suffering के बारे में जिसको कभी समझ नहीं सकते किसा गौतमी had an only son and he died किसा गौतमी जो थे उनका खाली एक ही लड़का था और वो मर गया In her grief, she carried the dead child to all her neighbors asking them for medicine and the people said she has lost her senses, the boy is dead तो जो किसा गौतमी थी वो इतनी जादा दुख हो गई थी या उनका इतना जादा दुखी थी वो कि वो अपने मरे हुए बच्चे को हर पडोसी के पास ले जारी थी और उससे कहरी थी कि इस के रिए दवा दे दो लेकिन बोग कह रहे से कि या पागल हो गएंगे क्या इनको माइंड नहीं है, इनका लड़का मर चुका है At length, किसा गौतमी met a man who replied to her request Finally, किसा गौतमी एक ऐसे आदमी से मिली जिन्होंने उसकी request पे जो जवाब दिया, वो क्या था I cannot give the medicine for that child but I know a physician who can मैं तुम्हारे बच्चे के लिए कोई दवा तो नहीं दे सकता पर हाँ एक वैद को जानता हूँ जो तुम्हें दवा दे सकता है And the girl said, pray, tell me sir, who is it? And the man replied, go to Sal Yamuni, the Buddha तो girl ने कहा कि please मुझे बतादो sir, वो कौन है? तो उस आदमी ने कहा, चाओ, Sal Yamuni वे अस चले चाओ, वो बुद्धा है किसा गौत्मी replied to the Buddha and cried, Lord and Master, give me the medicine that will cure my world अब किसा गौत्मी जो है, फौरन बुद्धा के पास आहीं और उनने वहां उनको रोते रोते कहा कि please भगवन मेरे को जो है, medicine दे दो, दवा दे दो, जिसे मेरा बच्चा ठीक हो जाए तो बुद्धा answered, I want a handful of mustard seed बुद्धा ने कहा, मुझे जो है, एक मुठी भर के सरसों के दानी चाहिए and when the girl in her joy promised to procure it, तो बुद्धा added तो जो लड़की थी, वो खुश हो गई, उसने कहा, हाँ, मैं जरूर दे दूंगी तुमको तो बुद्धा ने आगे कहा, the mustard seed must be taken from the house where no one has lost a child, husband, parent or friend तो उनने कहा, मुझे जो सरसों के दानी है, सिर्फ उसी घर से चाहिए है जहां आज तक कभी किसी ने ना अपना बच्चा खोया हो, ना किसी के husband के death हुई हो, ना कोई parent मरा हो, ना कोई friend और किसा गॉत्मी थी, वो जो हैं घर घर जा रही थी और लोग जो हैं उस पर दया दिखा कर बोल रहे थे कि ठीक है, ये लो सरसों के दानी ले जाओ but when she asked, did a son or a daughter, a father or a mother die in your family तब जो किसा गॉत्मी तिनों ने पूछा उन से कि भै आपके परिवार में कोई लड़का, लड़की, माता, पिता कोई मरे हैं they answered her, alas, the living are few but the dead are many तो जवाब यही मिलता था कि हां रहने वाले तो कम हैं और मरने वाले सादा हैं do not remind us of our deepest grief तो हमें प्रीज हमारे उन दुख बरे बातों की याद मत दिलाओ and there was no house but some believed one had died in it कोई भी ऐसा घर नीता जहां पर किसी का कोई अपना ना मरा हो किसा गौत्मी become weary and hopeless and sat down at the wayside watching the lights of the city as they flickered up and were extinguished again अब किसा गौत्मी जो है वो बहुत जादा नाउमीद हो गई थी तो वो जो है एक किनारे पर बैट गई और जो शेहर की लबत्तियां थी उनको देखने लग गई जो की जल बुझ रही थी at last the darkness of the night rained everywhere फिर ऐसा लगा कि पूरी जैसे चाल तरफ अंदकार ही अंदकार हो गया है क्योंकि रात हो चुकी थी and she considered the fate of men that their lives trigger up and are extinguished again फिर वो समझ जाती है कि ये इनसान की किस्मत है कि उसकी जिन्दगी जो है जलती है और बुझती है and that she thought to herself how selfish I am in my grief death is common to all फिर उसने अपने आप से सोचा कि मैं कितनी जादा selfish हो गए थी अपने दुख में death तो हरे एक को आती है and yet in this valley of desolation there is a path that lets him to immortality who has surrendered all selfishness फिर भी ये जो valley है ये desolation की जो valley है जहाँ एक ऐसा area जहाँ पर बहुत जादा दुख है तब भी वहाँ एक ऐसा रास्ता है जो उसे immortality यानि अमर्ता की ओर ले जाएगा जिसने अपनी सारी selfishness को surrender कर दिया है बुद्धा सेड the life of mortals in this world is troubled I am brief and combined with pain तो बुद्धा न उसे कहा कि ये जो लोग जीवित हैं इस दुनिया में वो हमेशा परिशान रहते हैं और उनकी जो life है वो हमेशा दुख के साथ जुड़ी हुई होती है for there is not any means by which those that have been born can avoid time ऐसा कोई रास्ता नहीं है जिससे कि जो लोग पैदा हुए है वो कभी ना मरे after reaching old age there is death of such a nature our living means जो पैदा होता है वो बुड़ा होता है और जब बुड़ा होता है तो वो मर जाता है यह nature है विदी विधान है हर living being के लिए as ripe fruits are early in danger of falling so mortals when born are always in danger of death जिस तरह से जो फूटs होते हैं वो जब पक जाते हैं तो हमेशा उनके गिरने का डर रहता है उसी तरह से जो लोग जिंदा हैं अगर वो पैदा हुए है तो वो हमेशा यह डर बना रहता है कि वो कब मर जाएंगे as all earthen vessels made by the potter and in being broken so is the life of mortals जिस तरह से जो मिट्टी के घड़े बरतन जो कुमार बनाता है वो अंत में क्या होता है तूट जाते हैं उसी तरह से जो mortals है उनकी जिंदगी है both young and adult both those who are fools and those who are wise all fall in the power of death चाहे young हो बुड़े हो चाहे मूर्ख हो या बुद्धिमान हो सब के सब जो है इस death की power में गिरते ही गिरते हैं all are subject to death हर कोई मरता जरूर है of course those who overcome by death depart from life a father cannot save his son nor kinsmen their relations आस खासता और से जो लोग जो नुट्री के उपर विजय पा लेते हैं वो life से विलकुल अलग हो जाते हैं एक father कभी अपने बच्चे को नहीं बचा सकता या कोई kinsman अपने relations को नहीं बचा सकता Mark while relatives are looking on and lamenting deeply one by one mortals are carried off like an ox that is led to a slaughter ये बात यार रखो कि जहां एक तरफ relatives जो हैं वो तुम्हें देख रहे हैं और तुम्हाई लिए दुखी हो रहे हैं एक के बाद एक सब जो हैं मर जाएंगे जैसे कि और जो एक बैल होता है उसको बली के लिए ले जाते हैं So the world is afflicted with death and decay therefore the wise do not dream knowing the terms of the world ये जो दुनिया है ये पूरी तरह से प्रभावित है death से और disease से pain से इसलिए जो बुद्धिमान है वो दुख नहीं मनाते क्योंकि उन्हें पता है कि दुनिया का क्या चलन है Not from weeping nor from grieving will anyone obtain peace of mind रोने से या विलाब करने से कोई भी मन की या दिमाग की शांती नहीं पा सकता On the contrary his pain will be greater and his body will suffer उल्टा उसका जो दुख है वो और जादा हो जाएगा और उसकी बोडी जादा सफर करेगी He will make himself sick and pale yet the dead are not saved by his lamentation अगर वो रो रहा है तो वो खुदी बीमार पड़ेगा खुदी उसकी बोडी डल हो जाएगी लेकिन जो मर गया है वो उसके विलाब करने से बच नहीं जाएगा He who seeks peace will draw out of the arrow of lamentation and complaint and grief अग जो चांती चाहता है उसे इस lamentation जो कहते हैं आपका विलाब है या जो शिकायत है दुख है इन सब से बाहर आना होगा He who has drawn out the arrow and has become composed will obtain the peace of mind जो इन चीजों से बाहर आ जाता है उसे शांती मिल जाएगी and he who has overcome all sorrow will become free from sorrow and be blessed और जो इस दुख से पूरी तरस से पार पाचुका है वो अपनी दुख और तकलिफ से पूरी तरस ने जाद पा जाएगा और वो हमेशा जो है blessed रहेगा